Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और मैं आज की वीडियो में आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आया हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप बिना एक लाइन का कोड लिखे अपने लिए एक पर्सनलाइज्ड ChatGPT बना सकते हैं। तो आपको अगर ये लर्न करना है कि आप कैसे कर सकते हैं, आपको ये पूरी वीडियो देखनी है, सारे स्टेप्स अच्छे से फॉलो करने हैं, then you will be able to make it and you will be able to use it. अब आप बोलेंगे कि हमारे पास ऑलरेडी ChatGPT है तो हम ChatGPT का यूज़ कर सकते हैं। डेफिनेटली आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी जो है कुछ ऐसे क्लेम्स भी आने लगे हैं कि ओपन एआई जिसने कि ChatGPT को बनाया है, they are kind of using your data. So basically आपका डेटा हंड्रेड परसेंट सिक्योर नहीं है। तो अगर आपको अपनी हंड्रेड परसेंट डेटा सिक्योरिटी चाहिए और आप अपना पर्सनल यूज के लिए यूज करना चाह रहे हैं, ChatGPT जैसा सिमिलर uh, कोई पावरफुल मॉडल आप अपने पर्सनल यूज के लिए यूज करना चाह रहे हैं, तो आप ये वीडियो देखिए और मैं आपको पूरे स्टेप्स बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ओके, सो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले इस गिटहब यूआरएल पे जाना है, इस गिटहब रेपो के ऊपर टेक्स्ट जनरेशन वेब यूआई। आपको जो है बेसिकली ये वाला कोड जो है डाउनलोड करना है और जैसे आप स्क्रॉल करेंगे, डाउनलोड करने से पहले जैसे स्क्रॉल करेंगे, इसमें जो है पूरे स्टेप्स भी बता रखे हैं कि आपको ये यूज कैसे करना है। पहले मैं बता दूं कि ये बेसिकली इस रेपो में कोड किस चीज का है। ये इस रेपो में कोड आपका एक वेब यूआई का है बेसिकली, जिसके अंदर आप किसी भी you know open source model को बेसिकली आप इंटीग्रेट कर सकते हो और उसको यूज कर सकते हो। तो मैं बताता हूं कि आपको क्या करना है। इसके दो तरीके हैं, आप यहाँ तो यहाँ से इंस्टॉलर डाउनलोड करके डायरेक्टली यूज कर सकते हैं based on your operating system. जैसे यहाँ पे दिखा रखा है विंडोज के लिए ये वाली जिप फाइल है, लिनक्स के लिए ये वाली, और मैक ओएस और डब्ल्यू एस एल के लिए ये अकॉर्डिंगली ये यहाँ पे जिप फाइल दी गई है। मैंने अपने अपने केस में जो है विंडोज मशीन पे यूज किया था, बट ये विंडोज इंस्टॉलर का यूज करके मेरी मशीन पे कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, तो लेकिन तो मैंने क्या किया कि कोंडा का यूज करके पूरा मैनुअल मैनुअल प्रोसेस किया। तो उसमें बेसिकली आपको क्या करना है, ये ज्यादा रिकमेंडेड वे है विच आई विल सजेस्ट. आपके पास एनाकोंडा होना चाहिए। तो जैसे कि मान लीजिए मेरे पास तो एनाकोंडा है, अगर आपके पास एनाकोंडा नहीं है तो आप पहले एनाकोंडा डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए। जब आप एक बार एनाकोंडा डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे, फिर आपको एनाकोंडा के प्रॉम्प्ट पे जाना है। उसके बाद जैसे इसमें इन्होंने बता रखा है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है। आपको एक सिंपल जो है एक नया एनवायरमेंट क्रिएट करना है। नया एनवायरमेंट क्रिएट करने के लिए ये वाली कमांड चलानी है। सो लेट्स से मैं यहाँ पे अपने एनाकोंडा प्रॉम्प्ट पे हूँ, मैं लेट्स से उस आ, उस डायरेक्टरी में जाता हूँ कि जहाँ पे मुझे बेसिकली इसको मैं डेमो करके दिखाऊंगा आपको। सो लेट्स से मैं इस डायरेक्टरी में चला जाता हूँ। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे जाके मुझे एक यहाँ पे मुझे जो है एक कोंडा का एनवायरनमेंट क्रिएट करना है। सो कोंडा का एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ से यहाँ से जो ये वाली कमांड कॉपी कर लेते हैं। सो बेसिकली इसमें क्या होगा कि एक नया वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, टेक्स्ट जेन के नाम से होगा। और क्योंकि मेरा टेक्स्ट जेन ऑलरेडी है तो मैं आपको आ, मैं आपको बता देता हूँ कि मैं यहाँ पे टेक्स्ट जेन वन लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे वो टेक्स्ट जेन वन लिख देता हूँ। और मैंने जो है यहाँ पे जब आप ये कमांड चलाएंगे तो आपका एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा। Okay, now Conda environment create हो गया और इसको एक्टिवेट करने के लिए उसके बाद आपको एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के लिए कोंडा एक्टिवेट और जो है आपके कोंडा एनवायरनमेंट का नेम। बेसिकली अब जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे टेक्स्ट जेन वन के अंदर हम आ गए, दैट मीन्स कि इस वर्चुअल एनवायरनमेंट में आ गए। तो ये ये वाले पहले दो स्टेप हो गए हैं। उसके बाद जो है आपको पाइटोर्च को इंस्टॉल करना है, ठीक है। पाइटोर्च को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे कमांड्स दी गई हैं। मेरी मशीन पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो और क्योंकि मेरी मशीन विंडोज है और ओनली सीपीयू ओनली है, तो आपको ये वाली कमांड उठानी है और बेसिकली आपको जो है ये आपको जो है इंस्टॉल करना है। तो जैसे मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आपको ये एक वाली कमांड चलानी है। ये कॉपी नहीं हुआ है, मुझे दोबारा कॉपी करने दीजिए और let me now paste it. तो मैं इसको दोबारा से इस कमांड को चलाऊंगा और ये यहाँ पे जो है मेरे पाइटोर्च की जो भी जितनी डिपेंडेंसीज हैं वो दोबारा से डाउनलोड कर देगा और इस एनवायरनमेंट के अंदर वो सारी रिक्वायर्ड डिपेंडेंसीज जो हैं वो डाल देगा। उसके बाद जैसे ही ये स्टेप्स कंप्लीट होंगे उसके बाद फिर हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, ये हमें उसके बाद हमारी वेब यूआई को इंस्टॉल करना है। वेब यूआई को इंस्टॉल करने के लिए हम पहले गिट क्लोन करेंगे, अपना कोड वो करेंगे, उसके बाद आ, उस बेसिकली इस डायरेक्टरी में जाएंगे, ये डायरेक्टरी बन जाएगी, उसके बाद रिक्वायरमेंट्स को इंस्टॉल करना, दैट्स इट. तो जैसे अभी ये यहाँ पे जो है मेरा पाइटोर्च जो है और रिक्वायर्ड डिपेंडेंसी जो है इसमें इंस्टॉल हो रही है, ये इंस्टॉल होने के बाद जो है हम नेक्स्ट स्टेप कर सकते हैं। ओके, नाउ uh, मेरा पाइटोर्च जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कोई एरर नहीं आई और सब कुछ जो है इंस्टॉल हो गया। उसके बाद बेसिकली आपको कुछ नहीं करना है, उसके बाद ये वाली कमांड चलानी है, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे जो है बेसिकली या फिर आप यहाँ पे जाके अपने गिट बैश में भी ये वाली कमांड चला सकते हैं। सो लेट्स से ये वाली कमांड आप यहाँ से कॉपी कीजिए और यहाँ पे जाइए और यहाँ पे ये जो कमांड को वो कर दीजिए। तो आपका ये यहाँ पे क्या करेगा कि यहाँ पे इस जैसे अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए ये टेक्स्ट जनरेशन वेब यूआई का एक फोल्डर बन के आ गया, पूरा कोड जो है डाउनलोड हो गया। कोड डाउनलोड होने के बाद जो है हमें क्या करना है, इस वाली डायरेक्टरी में जाना है। बेसिकली जो डायरेक्टरी हमारी बनी है टेक्स्ट जेन वेब यूआई, यहाँ पे जाने के बाद बेसिकली हमें कुछ नहीं करना। अब इस इस वेब आई मीन वेब वाले कोड की भी कुछ डिपेंडेंसीज हैं जो कि रिक्वायरमेंट्स डॉट टी एक्स टी में मेंशन्ड है। तो मैं अगर आपको वो दिखाऊं तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स डॉट टी एक्स टी करके एक फाइल होगी, इसको अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो इसके अंदर ये वाली डिपेंडेंसीज मेंशन्ड है, तो ये वाली आपके सिस्टम पे इंस्टॉल होनी चाहिए। तो जैसे ही मैं आपको ये वाली कमांड चला के दिखाता हूँ तो ये वाली कमांड चलाऊँगा तो ये बेसिकली क्या करेगा कि ये वाली सारी डिपेंडेंसीज को डाउनलोड करके इंस्टॉल करने लग जाएगा। So this may take again few seconds और minutes depending on your internet connection. तो जब तक कि ये होता है then we can till then we can wait. Okay, so हमारा जो है यहाँ पे ये वाली कमांड भी पूरी चल गई है और रिक्वायरमेंट्स जो टी एक्स टी पूरी जो बेसिकली uh, सारे रिक्वायरमेंट्स जो हमने वो कर लिए हैं। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है, ये वाला करने के बाद उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है। ये वाले जो स्टेप्स हैं स्पेसिफिकली स्पेसिफिक मशीन्स के लिए दिए गए हैं, जैसे जिसके पास ए एम डी है, ए एम डी वाला ए एम डी मशीन्स हैं या मेटल है या इंटेल आर्क है या सी पी यूज हैं, सो उनके लिए हैं, ये हमारे लिए नहीं है, मेरे केस में एप्लीकेबल नहीं था तो I am not going to do this. या फिर दूसरा अल्टरनेटिव आपके लिए, अगर आप डॉकर के थ्रू करना चाह रहे हैं तो आपको ये वाले स्टेप्स नीचे जो दिए गए हैं वो फॉलो करने हैं, ठीक है। तो मैं क्योंकि लोकल पे कर रहा हूँ तो ये वाले मेरे स्टेप्स पूरे हो गए हैं। अब उसके बाद मुझे बस कुछ नहीं करना, मुझे यहाँ पे जाना है। यहाँ पे मैं कमांड चलाऊंगा पाइथन और देन एक यहाँ पे फाइल होगी server dot P Y file. So soon I will run this file, तो यहाँ पे एक यूआरएल आएगा, उस यूआरएल को जो है मैं लॉन्च करके दिखाऊंगा ब्राउजर के अंदर। एंड फिर जो है जैसे आप देख पा रहे हैं ये एक यूआरएल आया और इस यूआरएल को मैं अगर यहाँ से लॉन्च करता हूँ so how it looks like. तो यहाँ पे मैं जैसे लॉन्च करता हूँ तो ये मेरा एक वेब यूआई आ गया है। तो दैट मीन्स कि जो मेरा एक पूरा जो वेब वाला कोड था वो अप एंड रनिंग हो गया। अब हमें क्या करना है कि अब इसके इसके अंदर जो है कोई जो open source मॉडल है उसको होस्ट करना है। अब open source मॉडल बहुत सारे हैं, आप हगिंग फेस की वेबसाइट पे जाके बहुत सारे मॉडल्स हैं, किसी को भी ट्राई आउट कर सकते हैं। अब मैं इसमें पर्टिकुलरली यूज कर रहा हूं जो रिसेंटली Facebook रिसर्च ने रिलीज किया है llama-2 चैट वर्जन वाला, यानी कि Facebook Llama-2 model 7 billion chat वाला version. So that is I am going to use. So उसके लिए आपको क्या करना है, ये हगिंग फेस की वेबसाइट के ऊपर जाना और यहाँ पे जो है आप बाकी के और मॉडल भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, but I am going to use this one. तो आपको यहाँ से इस मॉडल की आईडी कॉपी करनी है। कॉपी करने के बाद आप इस यूआई पे आएंगे, यहाँ पे टैब में आएंगे और यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कोई भी मॉडल अभी बेसिकली लोडेड नहीं है। तो उसके लिए आपको बेसिकली आपको अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप जब जाएंगे ना और यहाँ पे इसका मॉडल की जो है आईडी पेस्ट कर दीजिए और जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोडिंग करना शुरू कर देगा। और आप यहाँ पे कंसोल पे भी देख सकते हो जो जो फाइलें डाउनलोड हो रही है। बट क्योंकि ये जैसे अगर मैं इस मोड इस पर्टिकुलर मॉडल की बात कर रहा हूँ तो इस पर्टिकुलर मॉडल की बात करूँ तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि ये इतनी सारी फाइलें जो हैं डाउनलोड होंगी, जो three G B, two G B, A five G B, so बहुत सारी फाइलें हैं। ये अराउंड तीस चालीस जी बी के आसपास का जो है कंटेंट है। सो इतना हैवी मॉडल है ये, तो इसको जो मैं पूरा नहीं डाउनलोड करने वाला हूँ, but this is how you can do it. यहाँ पे जैसे आप डाउनलोड करेंगे तो आप जैसे ये देख पा रहे हो यहाँ पे जो है प्रोग्रेस आ रही है, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि अगर इस पे जाके सो बेसिकली आप इसके ऊपर जाके भी जो है कंसोल के ऊपर जाके भी आ, देख सकते हैं कि जैसे ये यहाँ पे जो डाउनलोड हो रहा है। मैं इसको कट शॉर्ट करता हूँ क्योंकि तीस चालीस जीबी की फाइलें डाउनलोड होनी है। अब मैं आपको क्या, क्या करूँगा कि ये इसको कट शॉर्ट करके जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड और इंस्टॉल कर रखा मेरे पर्सनल पर्पज के लिए, मैं अब सिमिलर ही है, मैं वो चला के दिखाता हूँ, ठीक है। उसका मैं आपको डेमो दिखाऊँगा। मैंने यहाँ पे इसको जो है कैंसिल कर दिया है इस डाउनलोड को। अब मैं इसको एक बार के लिए बंद कर देता हूँ, इस यूआई को भी मैं बंद कर देता हूँ और इसको भी मैं बंद कर देता हूँ। तो ये बंद करने के बाद मैं जो मैंने अपने पर्सनल यूज के लिए कर रखा वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि मैंने ये, मैं अभी आपके लिए इस वाली डायरेक्टरी में काम कर रहा था, टेस्ट वाली में, बट मैंने जो मेरा पर्सनल यूज वाला वो यहाँ पे है, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मुझे कुछ नहीं करना है क्योंकि मैंने सारी चीज़ें ऑलरेडी जो मैंने अभी स्टेप्स आपको दिखाए हैं वो मैंने कर रखे हैं। तो मुझे बस क्या करना है, मैं एनाकोंडा में जाऊँगा और इस लोकेशन पे जाऊँगा। So let's say I go here and I go to this location. मैं इस लोकेशन पे आ गया हूँ और मैं अपना कोंडा एनवायरनमेंट एक्टिवेट करता हूँ जो कि मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है, कोंडा एक्टिवेट, और आ, मेरे एनवायरनमेंट का नाम था टेक्स्ट जेन, ठीक है। अब जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं टेक्स्ट जेन के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पे मुझे बस कुछ नहीं करना, पाइथन सर्वर डॉट पाई, यहाँ से मैं पाइथन सर्वर डॉट पाई को चला देता हूँ। ये चलाने के बाद बेसिकली कुछ नहीं होगा, जैसा सिमिलर यहाँ पे एक यूआरएल आया था वैसा ही सिमिलर ये यूआरएल इस पोर्ट के ऊपर जो बेसिकली आपके लोकल होस्ट आपकी लोकल मशीन के ऊपर चल रहा है, ये आपको यहाँ पे जाना है। तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि ये सेम जो है आ गया। अब यहाँ पे मैं आपको जाऊँगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी मॉडल जो है डाउनलोड कर रखा है अपनी लोकल मशीन के ऊपर। सो जैसे ही आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन में वो मॉडल जो आपकी लोकल पे डाउनलोड हो गए हैं वो आपको यहाँ पे दिखने लग जाएँगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल पर्पज के लिए दो मॉडल डाउनलोड कर रखे हैं। लेट से मैं इस मॉडल को सेलेक्ट करता हूँ और मैं फिर आपको जो है यहाँ पे लोड पे क्लिक करना है तो आपका मॉडल जो है लोड हो जाएगा। बेसिकली आपका now your model is ready to use. So basically आप जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मॉडल, ये मेरा बैकएंड है और ये मॉडल जो है यूज होने के लिए रेडी है। अब मैं जैसे आपको सैंपल भी दिखाता हूँ, यहाँ से मैं जैसे आप ChatGPT से कुछ भी पूछ सकते हैं वैसे ही आप सेम यहाँ पे इससे भी कुछ भी पूछ सकते हैं। नाउ आई हैव आस्क्ड कि can you write a Python code for me. तो जैसे आप देख पा रहे हैं इसने अब पाइथन कोड अब ये मेरे के लिए लिख के दिखाएगा। So here you can see here is a Python code that will print first ten Fibonacci numbers, that's what I have asked. तो इसने बोला कि return fib and then accumulate n zero one, और फिर इसने एक और मेथड के अंदर जो है अकुमुलेट वाले मेथड के अंदर जो है लॉजिक लिखा है और यहाँ पे इसने दिखाया है कि वो कैसे काम करता है। तो ये मोरा, ये मुझे जो है पूरा पाइथन कोड फिबोनाकी का दे रहा है। सो ये मेरा पूरा पाइथन का कोड आ गया। ऐसे ही आप इससे कुछ भी पूछ सकते हैं। अब इसमें सबसे बड़ा फायदा ये है कि पूरी हंड्रेड परसेंट डेटा सिक्योरिटी है, क्योंकि ये आपके लोकल मशीन के ऊपर रन हो रहा है, आपके पास ही है पूरी पावर, तो आपका डेटा कहीं जा नहीं रहा है। तो आप इसको जो है ऐस, इसी तरीके से अपने डिफरेंट पर्पजेज के लिए, किसी भी चीज के लिए, जिस चीज के लिए आप ChatGPT को यूज कर सकते हैं उस चीज के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे जो है सेवन बिलियन वाला मॉडल यूज किया था क्योंकि मेरी मशीन उतनी ही पावरफुल है। अब llama-2 डिफरेंट वेरिएंट्स में रिलीज हुआ, थर्टीन बिलियन में, थर्टी फोर बिलियन में और सेवेंटी टू बिलियन में। या llama-2 के अलावा भी बहुत सारे मॉडल हैं जो कि Open Source हैं। हगिंग फेस की वेबसाइट पे जाइए, आप उसको डाउनलोड कीजिए और आप यहाँ पे इसको उसके साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं किसी भी मॉडल को, और आप जो है यहाँ पे यूज कर सकते हैं। एक चीज और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जैसे ही आप जो भी, जो भी आप मॉडल डाउनलोड करेंगे या इंटीग्रेट करेंगे तो बेसिकली होगा क्या, जो ये आपका टेक्स्ट जनरेशन वेब यूआई का जो कोड है उसमें एक फोल्डर होगा मॉडल्स, और वहां पे आप जाके देखेंगे जो भी आप डाउनलोड करेंगे ना वो सारी फाइलें उस मॉडल के नाम से यहाँ पे जो है आपकी जो डाउनलोड हो जाएंगी। अब अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं और यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो जो जो फाइलें यहाँ पे लिस्टेड हैं, जैसे कि ये वाली llama two seven billion chat G G M L V three Q two K bin, and ये आपको जो है यहाँ पे मिल जाएगी। ये देखिए llama two seven billion chat GPT G G M L V three Q two K bin. तो ऐसे करके जो है basically my point here is कि मॉडल्स वाले फोल्डर में आपके जो है सारे मॉडल्स का जो है सोर्स कोड बाइनरीज बेसिकली जो है नॉट एग्जैक्ट सोर्स कोड, जो बाइनरीज हैं वो डाउनलोड हो जाएंगी और उससे उसके थ्रू जो है ये आप इंटी आपका जो ये वेब यूआई है उसके साथ इंटीग्रेटेड है और आप उसको यूज कर सकते हैं। आप किसी और दूसरे मॉडल को भी ट्राई आउट कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन योर नीड, आप किस टाइप की चीजें जो है करवाना चाह रहे हैं। तो that's all for this video guys, stay tuned for more such interesting videos, and if you have not subscribed my channel please subscribe it and stay tuned for more such interesting videos on AI, ML, data science and new technologies. Till the next video, bye bye, take care.